Live cities के नाइट बुलेटिन दिन भर बिहार में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता सिंह। सबसे पहले आज की सुर्खियों पर एक नजर। शारदीय नवरात्र पर आज श्रद्धालुओं ने की मां के नौवें स्वरूप मां सिद्धिदात्री की पूजा। राजधानी पटना समेत जिलों में मां के दर्शन को लेकर उमड़ पड़ी भीड़। Durga Puja में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चप्पे चप्पे पर प्रशासन की पैनी नजर। दशहरा पर कल पटना समेत जिलों में होगा रावण वध कार्यक्रम। पटना सिटी स्थित तख्त श्री हरिमंदिर में हुई शस्त्रों की पूजा। पटना में आचार संहिता के उल्लंघन मामले में 30 मुखिया प्रत्याशियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज। पर्व पर भी नहीं थमा हत्याओं का दौर। Darbhanga में बदमाशों ने पुजारी की कर दी हत्या। गुस्साए लोगों ने एक अपराधी को पीट पीट कर मार डाला। छपरा में बाप ने बेटे को तलवार से काट दिया, मौके पर ही मौत। मोतिहारी में सड़क हादसे में 2 लोगों की गई जान और पटना के राजेंद्र नगर के निकट शव मिलने से मचा हड़कंप। और अब खबरें विस्तार से। शारदीय नवरात्र पर आज श्रद्धालुओं ने मां के नौवें स्वरूप मां सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना की। कलश स्थापना करने वाले भक्तों व श्रद्धालुओं ने मां सिद्धिदात्री की आराधना के साथ ही कन्या पूजन भी किया। बाल कन्याओं को समर्पित भाव से भोजन कराया गया। 9 कन्याओं को भोजन कराने और उन्हें दक्षिणा देने की परंपरा है। सुबह से ही आज विदाई को लेकर महिलाओं में मां दुर्गा के खोइछा भरने की होड़ लगी रही। आज भक्तों ने पूर्णाहुति हवन भी किया। इस हवन का खास महत्व है। दूसरी ओर मुंगेर के प्रसिद्ध चंडिका स्थान में महानवमी पर विशेष पूजा और हवन के आयोजन किए गए। 50 से अधिक स्थानों पर पूरे प्रांगण में हवन की व्यवस्था की गई थी। इस हवन पूर्णाहुति में श्रद्धालु अपने परिवार के साथ शामिल हुए। इस मौके पर 50,000 से अधिक श्रद्धालुओं ने माता रानी के दरबार में हाजिरी लगाकर मां के नेत्र का जल अर्पण किया। मां दुर्गा के दर्शन को पटना समेत जिलों में मंदिरों व पंडालों में लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। Darbhanga, भागलपुर, मुंगेर, मधुबनी, मोतिहारी, आरा, बक्सर, गया समेत अन्य जिलों में भक्तों का रेला चल रहा है। हालांकि प्रशासन ने मेले पर रोक लगा रखी है, लेकिन इन सबों पर आस्था भारी पड़ गई। Durga Puja में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चप्पे चप्पे पर प्रशासन की पैनी नजर है। पुलिस व प्रशासन की टीमें जिला स्तर पर सोशल मीडिया पर भी नजर रख रही हैं। हर स्थिति से निपटने को तैयार है। प्रशासन की ओर से साफ साफ कह दिया गया है कि सोशल मीडिया पर भ्रामक सूचना अथवा गलत मंशा से अफवाह फैलाने वालों की खैर नहीं। ऐसे तत्व सावधान हो जाए। प्रशासन ऐसे तत्वों पर कड़ी नजर रख रहा है। बता दें कि कल महाअष्टमी पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना सिटी समेत शहर के कई मंदिरों में मां दुर्गा का दर्शन किया। दशहरा पर कल शुक्रवार को पटना समेत अन्य जिलों में भी रावण वध कार्यक्रम होगा। हालांकि पटना के गांधी मैदान में इस बार रावण वध की कार्यक्रम पर भी रोक लगा दी गई है। इस बार रावण के साथ ही मेघनाद व कुंभकर्ण का पुतला दहन का आयोजन पटना के कालिदास रंगालय में किया गया है। रावण समेत अन्य पुतलों का साइज भी घटा दिया गया। इस बार 90 फीट के बजाय 15 फीट का रावण होगा।
इसी के अनुपात में 13 फीट का कुंभकर्ण तथा 12 फीट का मेघनाद होगा। इन 3 पुतलों के अलावा इस बार कोरोना का भी पुतला जलाया जाएगा। दशहरा कमेटी के अध्यक्ष कमल नोपानी ने बताया है कि रावण की तरह कोरोना का भी वध जरूरी है, क्योंकि पूरा विश्व कोरोना से परेशान है। महानवमी पूजन के साथ ही प्रशासन अब विसर्जन की तैयारी में जुट गया है। इसे लेकर अलग से गाइडलाइन जारी कर दी गई है। पूजा पंडालों की तरह ही प्रशासन ने मूर्ति विसर्जन के समय भी डीजे लगाने पर रोक लगा दी है। साथ ही मूर्ति विसर्जन के समय सीमित लोगों को ही जाने को कहा है। बिना पूर्व अनुमति के किसी प्रकार के विसर्जन जुलूस का आयोजन नहीं किया जाएगा। मूर्ति विसर्जन के लिए चिन्हित स्थलों एवं मार्गों को पहले से ही चिन्हित कर लिया गया है। बता दें कि बिहार नियमावली 2021 के तहत मूर्ति का विसर्जन कृत्रिम या स्थायी तालाब में ही किया जाएगा। इसे लेकर पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने सभी अनुमंडल पदाधिकारियों को स्थायी तालाबों पर विसर्जन संबंधित सभी आवश्यक तैयारी एवं व्यवस्था सुनिश्चित करने का सख्त निर्देश दिया। Durga Puja के मौके पर पटना सिटी स्थित तख्त श्री हरिमंदिर में आज शस्त्रों की पूजा की गई। साथ ही देश विदेश से आए श्रद्धालुओं को दशमेश दरबार में शस्त्र दर्शन कराया गया। दशमेश गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह महाराज की जन्मस्थली में शस्त्रों का दर्शन कर लोग निहाल हो उठे। अतिरिक्त मुख्य ग्रंथी बलदेव सिंह ने बताया कि दशम ग्रंथों में चंडी दीवार का जिक्र है। विश्व में सिखों का इकलौता तख्त श्री हरिमंदिर जी पटना साहिब है, जहाँ नवरात्र के दौरान 8 दिनों तक प्रतिदिन विधिवत ढंग से 3 घंटे चंडी पाठ किया जाता है और इस बार भी किया जाएगा। इसमें अमृतसर, पंजाब, लुधियाना, दिल्ली, झारखंड समेत अन्य प्रांतों से आए सिख संगत के जत्थे भी शामिल हुए। बिहार पंचायत चुनाव को लेकर पटना जिले में 30 मुखिया प्रत्याशियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। आदर्श आचार संहिता उल्लंघन मामले में यह प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। इस दौरान बगैर अनुमति के 12 वाहनों को जब्त किया गया। वाहन चेकिंग के दौरान 62,600 रुपए भी जब्त किए गए। बता दें कि जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के निर्देश पर पंचायत चुनाव में आदर्श आचार संहिता के लिए गठित टीम जांच कर रही है। Durga Puja में भी अपराधी वारदात करने से बाज नहीं आए। अपराधियों ने आज सुबह Darbhanga के विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के रामबाग स्थित कंकाली मंदिर के पुजारी की गोली मारकर हत्या कर दी। पुजारी के एक सहयोगी को भी गोली लगी है। मृतक की पहचान राजीव झा उर्फ मंटू झा के रूप में की गई है। वो मूल रूप से सीतामढ़ी जिले के भीठामोड़ ओपी क्षेत्र के कोरियाही गांव के रहने वाले थे। घायल युवक की पहचान चुनाभुट्टी निवासी शंभू चौधरी के रूप में हुई। कार सवार 4 अपराधियों ने वारदात को अंजाम दिया। स्थानीय लोगों ने 3 अपराधियों को खदेड़ कर पकड़ लिया। भीड़ ने इनमें से एक अपराधी को पीट पीट कर मार डाला। मृत अपराधी की पहचान पुलकित सिंह के रूप में हुई। उसके पिता राम उदागर सिंह ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के कर्मी बताए जा रहे हैं। घटना में शामिल 2 अन्य अपराधी भी पिटाई से जख्मी हुए। दोनों अपराधी का इलाज डीएमसीएच में चल रहा है। भागने वाले अपराधी की पहचान आशु कुमार के रूप में की गई है।
Darbhanga के अलावा छपरा, जमुई व पूर्णिया में भी हत्याओं की घटनाएं हो रही है। छपरा में पिता ने तलवार से अपने ही बेटे को काट डाला। गड़का थाना क्षेत्र के कदना गांव में हुई इस घटना से इलाके में सनसनी मच गई। घटना के पीछे आपसी विवाद बताया जाता है। इसके अलावा पूर्णिया और जमुई में हत्या की घटनाएं हुई है। बताया जाता है कि पूर्णिया में गला दबाकर एक महिला की हत्या हुई। हैंडपंप के पास से महिला का शव मिला, जबकि जमुई के झाझा में 65 साल के रिटायर्ड स्वास्थ्यकर्मी देवेंद्र रावत को बदमाशों ने मार डाला। लूटपाट के दौरान घटना को अंजाम दिया गया है। बिहार में मौत की रफ्तार थम नहीं रही। अब मोतिहारी में सड़क हादसे में 4 लोगों की जान चली गई है। बताया जाता है कि पहली घटना में हुई संग्रामपुर के भवानीपुर एक बेकाबू ट्रक घर में जा घुसा। इसकी चपेट में आए 2 लोगों की मौके पर मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति जख्मी हो गया। हादसा संग्रामपुर के भवानीपुर में हुआ है। दूसरी ओर मोतिहारी के ही रक्सौल में 3 बाइक सवार उस समय नदी में गिर गए जब वो सब मेला देखकर लौट रहे थे। इसमें 2 युवकों की मौके पर मौत हो गई, जबकि युवक जियालाल राम जख्मी हो गया। मृतकों की पहचान 20 वर्षीय मंजीत दास तथा 21 वर्षीय गुड्डू सिंह के रूप में हुई है। दोनों शवों को बरामद कर लिया गया है। पटना के राजेंद्र नगर में युवती का शव मिलने से हड़कंप मच गया है। रेलवे ट्रैक के बगल में एक युवती का शव मिला है। मृतक के शरीर पर चोट के निशान मिले हैं। इससे लगता है कि किसी ने उसकी हत्या कर दी है और उसके साथ मारपीट भी की गई है। हालांकि आत्महत्या के एंगल से पुलिस मामले की जांच कर रही है। पुलिस सूत्रों के अनुसार जब तक शव की पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आती तब तक इस पर कुछ भी कहना जल्दीबाजी होगा। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। आप बने रहे live cities के साथ। अगर आप हमारे ये वीडियो हमारे यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।